नमो नारायन जाए महाकाल, जाय माब अगला मुख्य देखिए आज का विश्य है कि पूजा का दीपक बताएगा कि आपके साथ चलने वाली सक्ति, भूठ है, प्रेथ है, या फिर दैवी सक्ति है पूजा के दीपक में यह सक्ति आती है और यह कौन सी आती है यह आपको दीपक ही बताएगा तो अपने आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि क्या होता है जिससे हमें पता चल जाता है देखे सबसे पहले यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो निरंतर साधना करते हैं और जिन्नोंने कभी साधना की ही नहीं है तो उनको यह समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या बोल ला हूँ तो जो निरंतर साधना कर रहे हैं पूजा पाट बहुत जादा करते रहे हैं और अपने सामने हमेशा का एक दिया जलाते हैं चाहे वो मठी का हो चाहे वो इस्टील का हो चाहे वो पीतल का हो लेकिन एक दिया जलता है तो ऐसे में यह जो मैं बताने जा रहा हूं वो चीजे हूंगी आपके साथ और एक चीज जान लिजिए, मैं आपसे परसनल ये चीज कहना चाहता हूँ, कि जब भी आप दिया जिलाते हैं, तो सबसे बढ़िया जो दिया होता है, वो होता है मिट्टी का दिया, अगर आपको मिट्टी का दिया कोई मिल जाता है, क्यों ये महत्तपूर्ण होता है, देख कुमार, है ना, तो इसका importance बहुत जादा होता है, आप देखेंगे एक उपाय होता है, जिसमें कुमार की चौक, जिससे वो काटता है, जो दागा होता है, उसका भी बहुत important role है, वो यहाँ पर मैं अभी चर्चा नहीं करूँगा, लेकिन important role है बहुत जादा, तो मिट्टी का बहुत important role होता है, मिट्टी का दिया बहुत बढ़िया माना गया है, तो अगर आप सब के पास भी ऐसा दिया है, या दिपावली में से बच गया है, तो उसका use करें, तो जादा अच्छा रहेगा, आप बड़े दिया का प्रियोग कर सकते हैं, ठीक है, छोटी चीज होती है, उसको बोलते हैं, डिया ली और बड़ा होता है, तो मिट्टी का बड़ा दिया भी आप प्रियोग कर सकते हैं, पहली चीज तो यही हो गई, दूसरी बात आती है, कि जब भी आपको सिध्या मिलती है, कोई भी चीज होगी, तो सबसे पहले वह इस दिया में ही विराजम कि आपकी सादना ओपर बढ़ेगी चीजे जाएंगी तो आप देखेंगे पहले तो आपका दिया नॉर्मल जलेगा पहला चीज तो यही होगा नॉर्मल जलना है लेकिन जैसे जैसे आपके मंत्र का जाप उपर बढ़ता जाएगा दिन गुजरते जाएंगे उसके बाद क्या होगा कि आप ध्यान देना उस पर या तो वो दिया फड़ाएगा फपकेगा उपर ऐसा लगेगा कि लो बुझने वाली है या फिर वो धड़केगा उपर को बहुत तेजी से उपर को उठेगा ठीक है यह पहला लक्षड होता है दूसरी बात होता है कि ऐसे में दिया का जो आप प्रज्योली होती है फो अपने आप उसकी व Тут को मुढ जाती है अगर यारी उस रुई के सारे जो लव उट रही है अगर आपने सूत से बनाया है कपड़ से बनाया तो भी कोई दिक्कत नहीं है तो भी जो लव उठेगी वो परमात्मा के चरणों की तरफ को मुड जाएगी ठीक है लेकिन अगर वो चरणों की तरफ नहीं मुड रही है दूसरे प्रब प्रप को मुड़ रही है कहीं और जा रही है तो, its mean ये अच्छी energy नहीं है ठीक है अगर आपकी लऌ स्टेसी सी उपर को दग रही है तो ये एक अछी energy है लेकिन अगर आपकी लऌ फड़ा रही है बुजने की कोसिस कर रही है तो its mean वहाँ पर negative energy है जो आपके घर में मौझूद है जो उस दिये को बुझाना चाह रही है तीसरी बात आती है कि जैसे जैसे दिये में आप आगे बढ़ते जाएंगे यानि इस पूजा पार्ट में आगे बढ़ते जाएंगे दिये में भी चीजे बतलेंगी जब आपका पहला step होगा तो दिये में पहले फूल बनेंगे तरह तरह के फूल कभी कमल का फूल कभी गुलाब का फूल फूल बनेगा यह तो confirm है फूल बनेगा फिर उसके बाद दूसरा step आएगा तो दूसरे step में आपको जानवर की चीज़े दिखाई देंगे कभी गिद बन जा रहा है कभी सेर का चहरा आएगा कभी हाथी का आकरती आएगी है ना कई कई प्रकार की आकरती आपको साहा अपने उला सब दिखाई देगी यह दूसरा चरण है इस चरण के बाद जब आप तीसरे चरण में पहुंचोगे तब आप देखोगे कि असली में क्या आपके साथ चल लाहा है और कितनी पूजा पाट आपकी सफल होई है अगर आपकी पूजा सही तरीके से हो रही होगी तो ऐसे में आकरती जो बनेगी वो भगवान की बनना स्टार्ट होगी और गलत तरीके से आपने को इत्रुटी की होगी या फिर आपके गर में पहले से ही निगेटी उनर्जी आपनी साधना को बढ़ाते जा रहे हैं तब आप देखेंगे कि भूत प्रेत की आकरती बनना स्टार्ट हो जाएगी तो ऐसे में तुरंत आपको अपनी पूजा को बंद करने ना चाहिए क्योंकि आप जाने अंजाने में भूत प्रेतों को अपनी और आकरसिद कर रहे हैं तो सबसे पहले फिर अपने घर का वास्तु सही करिए कुल देवी देवता को मनाईए पित्र देवता को मनाईए क्योंकि कुल देजी देवता अगर आपके सही नहीं है जो देवता है फिर आप कितने भी पूजा पाट कर लो कभी भी सफल नहीं होगी और ऐसे में क्या होगा कि जब सफल नहीं होगी तो फिर भूत प्रेत आपके घर में आ जाएंगे जो भी आप भोग चड़ाएंगे वो स अगर आपके घर में जहां आप पूजा पार्ट करते हैं कोई भी खिड़की नहीं है कहीं से भी कोई हवा का इस्तरोत नहीं है लेकिन फिर भी आपका दिया बुझ जाता है तो भी उस घर में निगेटिव एनरजी मौजूद है तो सबसे पहले निगेटिव एनरजी को हम जा जाएगी खिलेगी नहीं दूसरी बात है कि आप उस घर में साम के साथ बजे दिया जला के रख दीजिए अगर सुबह तक वो दिया मैं बड़े दिये की बात कर इसमें इतना इनफ हो कि वो सुबह तक जलता रहे चाहे भले वो रात को आप बारा बजे जलाए सुबह चार बजे तक भी अगर जलता रहता है चार बजे इस ओके क्यों क्योंकि यह ब्रह्मुलत होता बस इतना ही चाहिए चार घंटे अगर जल जाता है तो आपके घर में अच्छी एनरजी है लेकिन अगर कोई भी इस्तरोत नहीं है किसी भी कोने में आपने चलाया और भुझ जाता है आपके घर में फिर से एक निगेटिव इनरजी है तो दिया जो यह विधी करनी है वह हमें साथ दिया चारो कोनों के किसी भी कोनों में आपको करना है पूरा पस्चिम उत्तरदच्छन उससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो सबसे पहले अपने वास्तु सही करिए अपने कौन कौन सी आकरतिया बन रही किस स्टैप में आप कहां तक पहुँच चुके कौन से चरण में आप चल रहे हो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और सेर जरूर कर दें अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी जो लोग मेरे चैनल के नए आए हो मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करने साथी बैल आइकन बटन को भी रूटेन के बारे में बताऊंगा मंदरों में आपको लेकर जाऊंगा सही तरीके से प्रापर तरीके से है ना उसमें मंदरों के बारे में बताऊंगा टूथ रिवील करूंगा बताऊंगा कि कैसे भूत परेत निकाले जाते हैं होते हैं जहां जहां यह करा जा रहा है प्र और मेरे प्रभू नरायन आपकी सभी मनों कामनों को पूर करें भक्ति के मार में आगे बढ़ते रहें और भक्ति में आपको सक्ती भी मिलते रहें नवो नरायन जाए महाकाल जाए मगला मुखी